Hello and welcome back students तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्कोप आफटर बीपीटी बैजलर और फीजियो थेरपी मैंने जब लाइव भी किया और उसके साथ साथ बच्चों से पूछा कि नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए तो काफी बच्चों को यही डाउट आ रहा था कि बीपीटी इस गुड और नोट बीपीटी अच्छा है या नहीं है बीपीटी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए बीपीटी करने के बाद कितनी स्कोप होंगे कितनी क्या रहता है सब कुछ इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं तो ये वीडियो होने वाले completely guide regarding the BPT इस वीडियो में BPT के regarding complete details से बात करने वाले क्या scope है and female के लिए क्या scope है male के लिए क्या scope है and कितने percent chances हैं और क्या क्या तुम BPT के बाद कर सकते हो तो इसके बारे में सब कुछ वीडियो में बात करेंगे तो BPT जो होगा एक काफी अच्छा course है और इसके बाद तुम्हें various work कर सकते हो like hospital administration का अपना business management, public health management सब कुछ में वीडियो में clear करूंगी और normal package जो है वो 5-6 lakh per annum जो है BPT का रहता है सब कुछ हम बात करने वाले रोल और responsibility सबसे पहले मैं बता दू तुम्हें कि फीजो थर्पिस्ट की रोल और responsibility क्या होती है कि क्या क्या फीजो थर्पिस्ट जो होता है वो work करता है तो एक large role होता है and responsibility होता है सब कुछ तो वीडियो में नहीं cover कर पाएंगे बट मैं तुम्हें एक idea दे दूगी कि क्या role और responsibility है क्या क्या work होता है तो सबसे पहले तो remedial exercise वगरा करवाना muscle strength का evaluation qualification, physical treatment ठीक है like जो भी ultrasonography से या फिर मैं बोलू different different type की therapy से और evaluation करना complete balance maintain करना patient का और manual therapy और mobilization हर type की therapy वगरा ये लोग देते हैं तो सब कुछ इसमें ये बीपीटी में include होता है status of the patient जो है और टाइप के patient का status ये इंप्रूव करते हैं environment वगरा से related का complete इने जो है ऐसा environment प्रोवाइड करते हैं hospital में भी काफी अच्छा तो काफी patient को feel good करवाते हैं तो काफी इनकी responsibility है mainly exercise वगरा and therapy वगरा ये लोग देते हैं तो काफी अच्छे हैं काफी ज्यादा लाइक consultant physiotherapist तुम बन सकते हो corporate physiotherapist तुम बन सकते हो ठीक है all day patient के physiotherapist तुम बन सकते हो तो लेक्चरार तुम बन सकते हो क्लीनिकल रिसर्चर तुम बन सकते हो ठीक है तुम जो है किस चीज में जाना चाहते हो ठीक है तो हम बात करें कि मेली जो है फीजियो थेरपी करने के बाद तुम लोग क्या क्या कर सकते हो तो सबसे पहले तो गोर्वेंट सेक्टर में जो है तु कर सकते हो तुम्हें अथोर्टी होती है बीपीटी करने के बाद कि तुम अपने अपने अथोर्टी के बैसिस पर जो है पेशेंट को ट्रीट्मेंट सजेस्ट कर सकते हो पेशेंट को एकसर साइज सजेस्ट कर सकते हो उनका कम्प्लीट एग्जामिनीशन कर सकते हो तो अगर जो तुम यह अपना कोज करने के बाद अपना कुछ खरना चाहते हो अपना क्लेवर्ण वगरा खरना चाहते तो वेल और गूर्ड जो है आके बहुत ज़्यादा पैसा भी है बहुत ज़्यादा अपोर्चुनीटी भी है कभी जिन्दगी में तुम्हें ऐसा नहीं लेगा कि तो नहीं करना चाते हैं तो गोर्वेंट में भी काफी अच्छी जो है, मलब ठीक ठाएक सेले काफी अच्छी आफी तेकने को में जाएगी अब रोड में भी काफी ओप्शन है तो तो वहां भी जा सकते हो तो बात करें, male और female में किसमें ज्यादा career option है तो as comparison to the female जो है male के लिए जो फीजो थेरपिस्ट बताया जाता है female के लिए थोड़ा सा कम options होते हैं career option आगे जाकर तो यह हमने देख लिया कि कितना यहां पर जो है क्या कुछ करना पड़ता है क्या कुछ work होता है ठीक है तो exercise वगरा massage वगरा सब कुछ फीजो थेरपिस्ट जो देते हैं और अपने basis पर जो है clinic वगरा hospital वगरा भी जो है open कर सक सकते हैं उनको treatment suggest कर सकते है different type के exercise भी suggest कर सकते हैं ठीक है और खुद खुद का भी कुछ कर सकते है like hospital administration business भी कर सकते है public health manager तो काफी ज्यादा scope है बट यह वीडियो जो है यही बताने के लिए थी कि पीटी जो है अच्छा course है या नहीं है बीपीटी करना चाहिए या नहीं करन चाहिए तो अगर तुम बीपीटी करने के बारे में सोच रहे हो तो वैलन गुड तुम कर सकते हो कोई भी दिकत नहीं है बीपीटी के बाद काफी scope है अगर तुम कर रहे हो तो और भी अच्छी बाद तुम करने के बाद काफी तुमें जो है benefits इसके मिलने वाले तो नेक्स न्यू अपडेट और वीडियो के साथ साथ कमेंट स्रेक्शन में बताऊं नेक्स वीडियो किस टोपिक पर चाहिए और यह वाली वीडियो तुमें कैसी लगी इस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में है